Hey guys, good morning. कैसे हैं आप सब? होप सब अच्छे होंगे। मैं थोड़ा डाउन हूँ क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा जुकाम लग गया है। जो भी मैंने आज face pack बनाया है ना, इसे आप अपने फेस पे लगाएगा, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। और ये ये इतना रिजल्ट है ना, स्किन ब्राइटिंग ब्राइटिंग के साथ साथ स्किन बहुत हेल्दी रहता है। चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले आप orange के छिलके में लीजिए। छिलका बहुत ही अच्छा मदद करता है। छिलके में विटामिन सी होता है, इसको बहुत लोग फेंक देते हैं। छिलका ना स्किन पोर्स को साफ करता है, ब्लैक हेड्स को भी ख़त्म करता है, ये एक्ने मुहासों को भी ख़त्म करता है। पहले छिलका को लीजिएगा, उसके बाद उसको मिक्सर में अच्छे से पीस लीजिएगा, कच्चा वाला लीजिएगा। और जो कम, जो orange का ऊपर का हिस्सा ही आप आप, आप पीसिएगा। उसका जो पल्प होता है ना, ददरा वाला, उसको मैंने निचोड़ के उसका जूसी अलग से रख लेती हूँ। बस मुझे ये पल्प चाहिए, इसी से हमारा face pack बनेगा। ये देखिए, मैंने एक बॉल पे उसको अलग सा रख लिया था। छिलके में ये पिंपल को दाग को दूर करता है, कालापन को चुटकी में गायब करता है। और मैंने हनी लिया है, उसके face pack बनाने के लिए मुझे हनी चाहिए। हनी के बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये स्किन को मुलायम बना बना के रखता है, ये पिगमेंटेशन को भी कम करता है, ब्लैक हेड्स को भी कम करता है। और उसके बाद मैंने बेसन लिया है। बेसन में अपने स्किन के हिसाब से बेसन लीजिएगा। बेसन ना ये ब्लीचिंग का काम करता है। बेसन एक गहराई से हमारे स्किन की गहराई से साफ करता है। इसके अलावा बे, बेसन में जो उसका तत्व होता है ना, हमारा स्किन को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। उसके बाद अच्छे से मिला लीजिएगा। उसके बाद मैंने नारियल ऑयल लिया है। नारियल में एंटी और बैक्टीरियल के गुण होता है, इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी के भी गुण होता है। इस ये त्वचा को नमी प्रदान करता है, मॉइस्चराइजर प्रदान भी करता है। ये भी एक्नी और दाग धब्बों को दूर करता है। और उसके बाद जो उसका अच्छे से पेस्ट बना के अपने फेस पे लगाइएगा। ये देखिए, मैं अपने हाथों में इसलिए लगाऊंगी, मुझे बहुत ज़्यादा जुकाम है, क्योंकि orange बहुत ज़्यादा <laughs> जुकाम कर देता है। मैं पता नहीं, इस विंटर का सीज़न में मुझे जुकाम हो जाता है, बहुत जल्दी लग जाता है मुझे। इसीलिए अपने ये हाथों की वजह से आप फेस पे लगाइएगा। ये इतना ग्लोइंग करता है ना, आप यकीन नहीं मानोगे। ये face pack आप ज़रूर ट्राई करिएगा, क्योंकि मैं face pack किस मेरे जो शीश है ना उसके ऊपर ट्राई किया था, उसका स्किन इतना ब्राइटिंग नज़र आने लगा, क्योंकि बेसन वैसे भी ब्राइटिंग का काम करता है, ब्लीचिंग का भी काम करता है, इसलिए और हमारे स्किन पोर्स को भी अच्छी तरीके से साफ करता है, दाग धब्बों को बहुत जल्दी से छुटकारा दिलाता है। थोड़ा सा सेमी ड्राई होने के बाद ये आपको गुनगुने पानी में धो देना है या फिर साफ कपड़े से आपको पोंछ लेना है। थोड़ा सा फेस पे 10 मिनट तक आप फेस पे लगा के रखिएगा, क्योंकि मैं अपने हाथों से दिखा रही हूँ, मैं बार बार बोल रही हूँ मुझे जुकाम है, इसलिए मैं अपने हाथों में दिखा रही हूँ। इसका असर मस्त है, मस्त, जिसको बोलते हैं ना, बहुत ही अच्छा काम करेगा। आप ज़रूर ट्राई करिएगा ये face pack, स्किन बहुत ही ज़्यादा लाइट एंड ब्राइटिंग दिखेगा।
आपको फ़र्क नज़र भी आ जाएगा। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिए face pack, ये बहुत ज़्यादा, क्योंकि हनी इसमें डाला है ना, ये पिंपल का निशान भी दूर करता है, ब्लैक हेड्स को भी दूर करता है। I hope मेरी छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो लाइक और कमेंट्स प्लीज़ करें। मिलती हूँ न्यू वीडियो पे एक न्यू रेमेडी के साथ। आज के लिए बस इतना ही। Bye bye, tata.